Hey there, welcome back to our channel NA classroom. आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है Freaking. Freaking इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि जो वर्ड है Freaking, इसका मतलब हिंदी में क्या होता है और Freaking का मतलब ये जो Freaking वर्ड है ये कब यूज़ किया जाता है। सो, ये Freaking Freaking का मतलब हिंदी में होता है गुस्सा। हिंदी में हम जानें तो इसका मतलब गुस्सा होता है, लेकिन Freaking को हम इंग्लिश में समझें तो इसका मतलब होता है to react very strongly to something that makes you feel shocked, frightness, upset etc. To make somebody react strongly, मतलब कि कोई इंसान कुछ आ, आ, बहुत ही स्ट्रांग कोई आ, अचानक से शॉकिंग न्यूज़ सुनी जो सुनकर के उसके होशो हवास गुम हो गए और उसको कैसा बिहेवियर करना चाहिए जो उसको बहुत ही स्ट्रांगली बिहेवियर करवा रहा है, या तो फिर अपसेट हो रहा है, या समझ लीजिए कि आपके फैमिली में से किसी का एक्सीडेंट हो गया और आप बहुत ही आ, मतलब गुस्से में आ गए और बहुत ही आ, ये शॉक्ड हो गए वो चीज़ को, वो न्यूज़ को सुन करके, तब उस जो सिचुएशन है वो जो सिचुएशन में उसे हम कहेंगे Freaking. किसी इंसान को ऐसे शॉक्ड करवा देना कोई भी चीज़ को देख करके, तो उसे भी हम कहेंगे Freaking. सपोज़ कि एक इंसान बहुत क्यूट है, तो अब कोई इंसान उसको देख करके बहुत शौक लगेगा कि इतनी क्यूट या फिर इतना क्यूट, इतना आ, अच्छा कैसे है, तो उसे हम Freaking बोल देंगे और वहाँ पे सामने लगाएंगे उसका वर्ड। जैसे कि अगर कोई इंसान बहुत ही, कोई लड़का बहुत ही हैंडसम और क्यूट है, तब हम बोलेंगे he is freaking cute या तो he is freaking handsome, मतलब कि वो बहुत ही हैंडसम है, बहुत ही क्यूट है, शॉकिंग क्यूट है, बहुत ही उसको देख करके आप उसको हैंडसम तो कह रहे हैं कि वो हैंडसम है, लेकिन उसके साथ वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग वाइब दे रहा है आपको हैंडसम का, या फिर स्ट्रॉन्ग वाइब दे रहा है आपको क्यूटनेस का, तब उसमें आप वर्ड यूज़ कर सकते हैं freaking. Is freaking cute, he is freaking handsome, या फिर she is freaking cute, वो बहुत ही क्यूट है, शॉकिंग वे से आप बोल रहे हैं, उसे हम कहेंगे Freaking.
सो गाइस, I hope आपको ये वीडियो का टॉपिक समझ में आ गया होगा और ऐसे वीडियोस, ऐसे ही टॉपिक्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर। Good bye.